दोस्तों, आपके अपने channel RM study time में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे GK. ये सारे सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं, इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को शामिल किया गया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, भारत की उत्तरी सीमा पर कौन सा पर्वत स्थित है? उत्तर है हिमालय। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर दो, हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? उत्तर है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8,848 मीटर या न्यू रिकॉर्ड में 8,850 मीटर दर्ज किया गया है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर तीन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? उत्तर है के टू, गॉडविन ऑस्टिन जिसको कहते हैं, भारत की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न नंबर चार, भारत में हिमालय पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारत में हिमालय पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा है। प्रश्न नंबर पाँच है, कौन सी हिमालय की चोटी असम राज्य में स्थित है? उत्तर है नवाब रवे। प्रश्न नंबर छः है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नत से हुई है? उत्तर है टीथिस सागर नाम के भूसन्नत से हुई है। अर्थात जहां आज इतना विशाल हिमालय पर्वत है, वहां कभी टीथिस सागर नाम का सागर हुआ करता था। प्रश्न नंबर सात है, भारत की कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है? उत्तर है के टू। भारत की पर्वत चोटी जो के टू है वो संसार की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। माउंट एवरेस्ट पहला है और ये जो है के टू दूसरा है। प्रश्न नंबर आठ है, काराकोरम पर्वत श्रृंखला का दूसरा नाम क्या है? उत्तर है कृष्णागिरी अर्थात कृष्णा पर्वत। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर नौ, उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? उत्तर है नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर दस, शिवालिक श्रेणी का निर्माण कहाँ से हुआ है? उत्तर है सेनेजोइक से हुआ है। प्रश्न ग्यारह, कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? कंचनजंगा एक पर्वत का नाम है या भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। प्रश्न नंबर बारह है, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? उत्तर है भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी अरावली है। प्रश्न नंबर तेरह, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर चौदह है, सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर, सबसे बड़ा हिमनद या ग्लेशियर कौन सा है? तो उत्तर है सियाचिन। सियाचिन जो है सबसे बड़ा हिमनद ग्लेशियर है।
प्रश्न नंबर पंद्रह है, हिमालय के सर्वोच्च शिखर की ऊंचाई कितनी है? हिमालय के सर्वोच्च शिखर अर्थात माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर सोलह, कौन सी पहाड़ियाँ नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच हैं? उत्तर है सतपुड़ा की पहाड़ियाँ नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच हैं। प्रश्न नंबर सत्रह, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? उत्तर है पाकिस्तान व अफगानिस्तान के बीच में खैबर दर्रा स्थित है। प्रश्न नंबर अट्ठारह, पालधार दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? उत्तर है केरल व तमिलनाडु राज्यों को जोड़ता है। प्रश्न नंबर उन्नीस, नथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? उत्तर है नथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। प्रश्न नंबर बीस, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर जाता है? उत्तर है बनिहाल दर्रे से होकर जाता है। दर्रा दो पहाड़ों के बीच में एक संकरा रास्ता जिससे आने जाने के लिए उपयोग में किया जाता है, उसे दर्रा कहते हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस, चक्रवात का निर्माण दो भिन्न तापमान वाली डैश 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 के मिलने से होती है। उत्तर है वायु राशियों के मिलने से होती है। प्रश्न नंबर बाईस, डैश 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 पर चक्रवातों की शक्ति का मापन किया जाता है, अर्थात किससे किया जाता है? चक्रवातों का मापन टी मापक से किया जाता है। प्रश्न नंबर नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न प्रश्न नंबर तेईस, टार्नेडो में स्थलीय हवाओं की गति की किलो कितने किलोमीटर प्रति घंटा होती है? टार्नेडो एक तूफान का नाम है और इसकी जो हवाओं की गति होती है 325 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। तूफान जो होता है 90 से 125 किलोमीटर के बीच में तूफान कहा जाता है और इस टार्नेडो जो एक तूफान है, आंधी है, इसका जो है 325 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से ये हवाएँ बहती हैं। बहुत ही भयानक तूफान होता है जिसका नाम टार्नेडो कहा जाता है। प्रश्न नंबर चौबीस, हरिकेन्स में हवाओं की गति किलोमीटर प्रति घंटा होती है। कितने किलोमीटर होती है? हरिकेन जिसको हम कहते हैं, ये भी एक तूफान का नाम है। उत्तर है 121 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, उसे हम हरिकेन के नाम से जानते हैं। प्रश्न नंबर 25 है, हरिकेन्स में उठने वाली तथा पश्चिमी द्वीप समूह के चारों ओर चलने वाली भयंकर चक्रवाती तूफान हैं। कहाँ के हैं, किस सागर से हैं? अटलांटिक महासागर से ये हवाएँ उठती हैं। प्रश्न नंबर 26 है, डैश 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 में उठने वाली और चीन सागर में चलने वाली वक्रगामी चक्रवात को टाइफून कहते हैं। कहाँ से, किस सागर से उठती हैं हवाएँ? ये प्रशांत महासागर से उठती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर सत्ताईस, टाइफून की गति डैश डैश कितनी किलोमीटर घंटा होती है? टाइफून की गति लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। यह भी एक तूफान का नाम है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, सर्वप्रथम किसने तापक्रम के आधार पर जलवायु को बांटा है? उत्तर है यूनानियों ने सर्वप्रथम तापक्रम के आधार पर जलवायु को बांटा था। भूमध्य रेखीय जलवायु में औसत रूप से कितनी वर्षा होती है? उत्तर है 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है भूमध्य रेखीय जलवायु में औसत रूप से। प्रश्न नंबर तीस, सदाबहार वन किस जलवायु में पाए जाते हैं? उत्तर है उष्णकटिबंधीय जलवायु में सदाबहार वन पाए जाते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस, सदाबहार वनों में मुख्य रूप से कौन से वृक्ष मिलते हैं? उत्तर है चंदन, महोगनी, रबर, एबोनी, सिनकोना इत्यादि। प्रश्न नंबर बत्तीस है, मानसूनी प्रदेश में वनस्पति किस प्रकृति की होती है? उत्तर है पतझड़ प्रकृति की मानसूनी प्रदेश में वनस्पति होती है। वे पेड़ वे पौधे जो वर्ष में एक बार अपने पत्तियों को गिरा देते हैं, फिर उसके स्थान पर नए पत्ते आते हैं, उसे हम पतझड़ वन कहते हैं, और जो कि मानसूनी प्रदेश में पाया जाता है। जैसे साल, सागौन, नीम, सहतूत आदि जो है पेड़ इस तरीके के मानसूनी प्रदेश में पाए जाते हैं। प्रश्न नंबर तैंतीस, उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु की विशेषता क्या है? उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु की विशेषता यह है कि उस मैदानों में बड़े-बड़े घास के मैदान होते हैं। इन मैदानों को अफ्रीका में सवाना कहते हैं। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर चौंतीस, सवाना जलवायु में औसत वर्षा कितनी होती है? उत्तर है सवाना जलवायु में 25 से 100 सेंटीमीटर वर्षा होती है। प्रश्न नंबर पैंतीस, दक्षिणी गोलार्ध में मध्य अक्षांशीय रेगिस्तान का क्या नाम है? उत्तर है पेंटागोनिया, जो कि अर्जेंटीना देश में पाया जाता है। प्रश्न नंबर छत्तीस, भूमध्य सागरीय जलवायु महाद्वीपों में किस जगह पाई जाती है? उत्तर है पश्चिमी तटों पर पाई जाती है। प्रश्न नंबर सैंतीस है, भूमध्य सागरीय जलवायु की विशेषता क्या है? उत्तर है जाड़े में पछुआ पवनों द्वारा होने वाली वर्षा होती है। जाड़े में पछुआ पवनों द्वारा वर्षा किस जलवायु से होती है? ये भूमध्य सागरीय जलवायु से होती है। प्रश्न नंबर अड़तीस, अंगूर और नींबू प्रजाति के फलों की प्रचुरता किस जलवायु में होती है?
ये जो है उत्तर उत्तर भूमध्य सागरीय जलवायु में अंगूर और नींबू की प्रजाति फलों की प्रचुरता होती है, अर्थात अधिक मात्रा में पाया जाता है। प्रश्न नंबर उनतालीस, साल भर बारिश किस जलवायु में होती है? उत्तर है चीन सदृश जलवायु। प्रश्न नंबर चालीस है, किस जलवायु में शीतकाल में सबसे अधिक वर्षा होती है? उत्तर है पश्चिमी यूरोपियन सदृश जलवायु में शीतकाल में सबसे अधिक वर्षा होती है। किस जलवायु में प्रदेश का नाम शंकुधारी वृक्षों के आधार पर किया गया है? उत्तर है टैगा प्रदेश। प्रश्न नंबर बयालीस, विश्व का शीत ध्रुव किसे कहा जाता है? उत्तर है बरखोयांस को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, बरखोयांस कहाँ स्थित है? उत्तर है टैगा प्रदेश में स्थित है। नंबर चौवालीस, किस जलवायु में सबसे अधिक वार्षिक तापांतर पाया जाता है? उत्तर है टुंड्रा प्रदेश के जलवायु में सबसे अधिक वार्षिक तापांतर पाया जाता है। प्रश्न नंबर पैंतालीस, लाइकेन और मांस किस जलवायु में मिलते हैं? उत्तर है टुंड्रा प्रदेश के जलवायु में मिलते हैं। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर छियालीस, पर्वतीय भागों में कौन सी जलवायु पाई जाती है? उत्तर है उच्च भूमि जलवायु। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सैंतालीस, पवन क्या है? उत्तर है एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलने वाली हवा को पवन कहते हैं। प्रश्न नंबर अड़तालीस, पवनें हमेशा किस क्षेत्र की ओर चलती हैं? उत्तर है उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलती हैं। प्रश्न नंबर उनचास, पृथ्वी की किस गति के कारण पवनें अपनी मूल दिशा से विक्षेपित होती हैं? उत्तर है घूर्णन गति के कारण पवनें अर्थात वायु अपनी मूल दिशा से हट जाती हैं, विक्षेपित हो जाती हैं। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न प्रश्न नंबर पचास, अस्थायी पवनें कितने प्रकार की होती हैं? उत्तर है तीन प्रकार की अस्थायी पवनें होती हैं। नंबर एक वाणिज्य पवनें, नंबर दो पछुआ पवनें, नंबर तीन ध्रुवीय पवनें। ये जो है तीन प्रकार की पवनें पाई जाती हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि आप हमारे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।